नमस्ते दोस्तों, आज अक्टूबर की अंतिम तिथि है, इकतीस तारीख है, कल नवंबर शुरू हो जाएगा। नवंबर बहुत खास है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने वाला है श्री राम मंदिर के ऊपर, श्री राम जन्मभूमि के ऊपर, कि वहाँ पर असली हक किसका है। लेकिन ये फैसला आए इससे पहले ही, तकरीबन अब से एक हफ्ते पहले ही, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के कितने वकील हैं वो अपनी तरफ से एक डर, एक भय का माहौल पैदा कर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट में जब उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट इस बात का ख्याल रखे कि इस फैसले के ऊपर भारत का भविष्य तय होता है, इसके ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस भी आए, तरह तरीके से लोगों ने एनालिसिस किया और बताया कि किस तरीके से वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट को डराने धमकाने और यहाँ के हिंदुओं को डराने धमकाने की कोशिश की है। जिस तरीके से हमने देखा भी था कि जब उत्तर प्रदेश के हाई कोर्ट में यह मामला था तो वहाँ पर एक तरफ से पैरोकार जो थे वो कमलेश जी भी थे और उनकी हत्या किस तरीके से निर्ममता के साथ में की गई है। ये सब चीज़ें हुई। उसके साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि कंटिन्यू सीरियल वाइज काम किया जा रहा है उन सभी कार्यकर्ताओं के खिलाफ जो कहीं ना कहीं हिंदुत्ववादी संगठनों से जुड़े हुए हैं या फिर जिन्होंने इसके रक्षार्थ काम करने की कोशिश भी की है या आवाज़ भी उठाई है। दूसरी तरफ आरएसएस ने कल ये बयान दिया है कि जो भी फैसला होगा वो हमको मान्य होगा। अब इसके दो पहलू हैं। आरएसएस जब किसी बात को बोल रहा है तो उसके दो पहलू यहाँ पर लगने लाजमी हैं। पहला कि यह एक जिम्मेदार संगठन होने के नाते उन लोगों को कहना पड़ा, क्योंकि ऐरा गैरा नथु खैरा कोई भी कुछ भी कर देता है, गेरुआ दुपट्टा गले में डालता है या माथे पर लपेटता है और किसी की भी हत्या कर देता है, तो सीधे सीधे आरोप जो होता है वो आरएसएस के ऊपर आता है, संघ के ऊपर आता है। यहाँ पर नई नई तरीके की प्रश्नवाचक चिन्ह खड़े हो जाते हैं, नए नए तरीके की परिभाषाएं खड़ी हो जाती हैं। लेकिन इसका अगर हम दूसरा पहलू देखें तो क्या इन सब आरोपों से बचने के लिए पहले से पहले ही संघ डिफेंस में खेलना शुरू कर देगा? एक वो कौम है, एक उस कौम के प्रतिनिधित्व करने वाले संगठन हैं जो हजार आरोप लगने के बावजूद, जो खुलेआम ऑन एयर कहने के बावजूद, जो समाचार चैनलों पर चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर कहने के बावजूद बड़ी बड़ी सभाएं में सभाएं करते हैं और उनमें बोलने के बावजूद उनके ऊपर कोई प्रश्न चिन्ह आज तक नहीं खड़ा हुआ। लेकिन यहाँ डिफेंसिव हो गई आरएसएस। लेकिन आरएसएस को ये बताना चाहिए कि अगर उनको सुप्रीम कोर्ट का ही फैसला लेना था और सुप्रीम कोर्ट का फैसला ही उनके लिए सर्वमान्य होना था, तो अभी तक इस मामले पर वोटें क्यों बटोरी गई, लोगों को लेकर के कार सेवा क्यों करवाई गई, लोगों को उठा उठा करके उनसे यात्राएं, रथ यात्राएं क्यों निकलवाई गई? राम मंदिर के नाम पर सेवाएं क्यों करवाई गई? बूथ का जो कार्यकर्ता होता है उससे लेकर के जिन लोगों ने पर्चा भरा, सांसद बने, विधायक बने, मंत्री बने, इन सबको लेकर के आने की ज़रूरत क्या थी? पहले से ही बता देते कि भाई जो भी संसद में होगा वो ही हमको मान्य होगा और उसके अलावा हम कुछ भी नहीं मानेंगे। आरएसएस को अपने इस दोगलेपन पर, मैं इसको सीधे सीधे कहूँगा, हो सकता है कि इन्हीं लोगों की भावनाएं आहत हों, but I don't care about it, क्योंकि उन्होंने भावनाएं आहत की हैं आज 100 करोड़ से अधिक लोगों की। और मैं इस बयान की बात नहीं कर रहा हूं, इस बयान से आगे बढ़ते हैं। कमलेश जी के हत्या के बाद में जो मुजरिम है उनका केस लड़ने के लिए जा रहा है एक मुस्लिम संगठन जिसका नाम है जमीयत उलेमाए हिंद। ये जमीयत उलेमाए हिंद वही संगठन है जिसके साथ में बातचीत करके सांप्रदायिक सौहार्द बनाने, शांति का भाव बनाए रखने के लिए पिछले दिनों मो० भागवत जी, आरएसएस के जो प्रमुख हैं, उन्होंने जमीयत उलेमाए हिंद के प्रमुख से बातचीत की थी और इसके लिए एक संघी व्यक्ति को नियुक्त भी किया था। आप न्यूज़पेपर्स बहुत आए थे, आप लोग पढ़ते भी हैं, आपको पता भी है किस तरीके से। उससे भी पहले इन्हीं मो० भागवत साहब ने कहा था कि मुसलमानों के बिना हिंदू राष्ट्र की जो अवधारणा है वो पूरे तरीके से एक बेमानी है। आज वही जमीयत उलेमाए हिंद कमलेश जी के हत्यारों का केस लड़ने जा रहा है, लेकिन उस पर बयान देने के बजाय राम मंदिर के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हम किस तरीके से स्वागत करेंगे उस पर अनर्गल बयानबाजी हो रही है। अपने पिछले 60-70 साल के बयानों को उठा करके देखिए और अब उसकी कंपैरिजन इससे कीजिए। आपको माफ़ी मांगनी चाहिए कि पहले हमने क्या-क्या बोला है। अगर आप इसको राजनीति का नाम देते हैं कि ऐसा करना पड़ता है, ये डिप्लोमेसी है, तो ध्यान रखें कि आप एक सामाजिक संगठन है, आप कोई राजनीतिक पार्टी नहीं है। दूसरी चीज़ कि अभी तक आपने जमीयत उलेमाए हिंद के साथ अपने जो संबंध तैराए थे, अभी जो नाव चलाई थी, उसमें क्या किया है? क्योंकि मैं पहले भी इस बात को कह चुका हूं कि कमलेश जी आरएसएस को प्रोटेक्ट करते हुए हमारे बीच से गए हैं और आरएसएस का अभी तक, और आरएसएस के जितने भी लोग हैं उनका भी, और आरएसएस ने जिनको प्रधानमंत्री बनाया है उनका भी अभी तक कोई भी बयान नहीं आया है। हाँ, मुझे पता है कि बहुत सारे बयानवीर कमेंट बॉक्स में आते हैं, वो कहते हैं कि मोदी बोलता नहीं है, वो सिर्फ करता है।
ये हिंदुओं की ताकत थी जिन्होंने बहुत कुछ किया है और वो करना हिंदुओं का नहीं लगता है आपको, और सीधे आप उठा करके पूरा श्रेय दे देते हैं अपने प्रधानमंत्री जी को और कहते हैं कि देखा हमने तो पहले ही कहा था कि वो करने वाले हैं। इस तरीके की बकवास बयानबाजी नहीं चलेगी। आरएसएस को स्पष्ट करना पड़ेगा कि पिछले 60-70 साल से वो जो लोगों को बहका रहे थे उसकी क्या सच्चाई है, और आज जमीयत उलेमाए हिंद के साथ में जो उसकी प्यार की पीपनियां बज रही हैं, जो लव लेटर्स लिखे जा रहे हैं, जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री जी इस शब्द का प्रयोग भी करते हैं, इस वाक्य का भी प्रयोग करते हैं, वो लव लेटर्स जो लिखे जा रहे थे उनका अब क्या मकाम पहुंचा है। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। जागरूकता अभियान में हमारे साथ बने रहें। हम इसमें हिंदुत्व रक्षार्थ से अगर कोई भी खिलवाड़ करेगा उनके ऊपर हम क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, सवाल पूछेंगे। इसी तरीके से हमारे साथ बने रहिए। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।